हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है भैया सिंह और आपका बहुत बहुत स्वागत है Jnv mantra पर। बच्चों आज जो है मैं आप सभी के लिए चैप्टर वन जो है आपका संख्या और संख्या पद्धति, इसके बहुत ही महत्वपूर्ण मैं क्वेश्चन को कराने वाला हूं। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आज बच्चों हम लोग जवाहर नवोदय विद्यालय के जो कक्षा छः का पेपर होने वाला है अठारह जनवरी, उसी को टारगेट हम लोग कर रहे हैं बच्चों, ठीक है। अठारह जनवरी दो हज़ार पच्चीस को जो आपका पेपर होने वाला है, इसी को ध्यान में रखते हुए मैं जो है चैप्टर वाइज श्रृंखला शुरू कर दिया हूं बच्चों, ठीक है। और ये आज मैं जो क्वेश्चन कराऊंगा ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा, क्योंकि मैं वही क्वेश्चन को लेकर आया हूं बच्चों जो आपके एग्जाम में लगातार पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वीडियो को स्किप नहीं करना है। सबसे पहले तो बच्चों हम लोग संख्या और संख्या पद्धति का जो चैप्टर है इसके बारे में समझेंगे कि संख्या पद्धति क्या होती है, ठीक है, नंबर किसे कहते हैं, ये सारी चीज़ें आज हम लोग समझने वाले हैं बच्चों। इसके बाद देखिए सबसे ज़रूरी बात यहाँ पर दे दिया गया है बच्चों, संख्या और संख्या पद्धति, ठीक है, जैसे नंबर सिस्टम जिसको हम लोग बोलते हैं। तो ये आप लोगों का चैप्टर वन है बच्चों, ठीक है, चैप्टर वन है। देखिए इसका मतलब ये होता है संख्या और संख्या पद्धति गणित का एक बुनियादी अध्याय है जो हमें क्या सिखाता है, गुणा करना, भाग करना, स्थानीय मान निकालना, ये सारी चीज़ें हम लोग नंबर सिस्टम वाले चैप्टर में सीखते हैं बच्चों, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना होगा कि नंबर सिस्टम में हम लोग नंबर्स के बारे में स्थानीय मान निकालना, गिनती करना, गुणा करना, भाग करना, ये सारी जानकारी जो है ना वही हम इस चैप्टर में पढ़ते हैं बच्चों, ठीक है। ध्यान रखिएगा आप इस बातों को, ओके। अब चलिए हम लोग कुछ और भी महत्वपूर्ण जो इसके पॉइंट्स हैं उसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं। जैसे बच्चों इसमें नेचुरल नंबर एक आता है कि नेचुरल नंबर किसे कहते हैं। सबसे पहले मैं थोड़ा सा थ्योरी डिस्कस कर लूँगा, इसके बाद हम लोग क्वेश्चन को करेंगे एक एक करके, तो परेशान नहीं होना है। वीडियो को लाइक करते रहना और चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए पहला क्वेश्चन है बच्चों प्राकृतिक संख्याएं, ठीक है, नेचुरल नंबर्स। तो हम किसे कहते हैं प्राकृतिक संख्या? तो देखिए वे संख्याएं जो गिनने के लिए उपयोग की जाती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, प्राकृतिक संख्या कहते हैं। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात, इस तरीके से जो अनंत तक, ठीक है। जैसे मान लीजिए यहाँ पर कोई एक आदमी है, ठीक है, फिर यहाँ पर एक और आदमी है, फिर एक और यहाँ पर आदमी है बच्चों। तो हम लोग क्या करते हैं, मान लीजिए इन्हें काउंट करना होगा तो हम लोग कैसे गिनेंगे, इसको एक गिनेंगे, फिर दो, फिर तीन, तो टोटल हम लोग कहेंगे कितना आदमी है यहाँ पर, तो तीन आदमी हम लोग बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे, ठीक है। जीरो को नहीं बोलेंगे, ठीक है, जीरो को नहीं हम बोलेंगे कि हाँ जीरो यहाँ पर आदमी है, जीरो नहीं है, यहाँ पर तीन है। तो किससे हमारी अंक शुरू हो रही है, गिनने की संख्या, तो गिनने की जो संख्या है वो वन से शुरू हो रही है ना बच्चों, तो वन टू थ्री, तो ये सारी चीज़ें क्या हो जाएंगी, तो वन टू थ्री, तो ये गिनने की जो संख्या है, जो गिनने की संख्याएं हैं बच्चों जिसका हम लोग उपयोग कर रहे हैं, वही क्या कहलाती हैं, प्राकृतिक संख्या कहलाती हैं, जिसे हम इंग्लिश में नेचुरल नंबर बोलते हैं बच्चों, याद रखिएगा, क्या बोलते हैं इसको, नेचुरल नंबर बोलते हैं, ठीक है। अब जैसे इसमें क्या होता है कि ये आप याद रखिएगा, जिसे हम काउंटिंग नंबर भी बोलते हैं, ठीक है, काउंटिंग नंबर भी बोलते हैं। और ये गिनती की जो संख्या होती है वो एक से शुरू होती है, ठीक, एक से शुरू होती है, इसमें जीरो शामिल नहीं होता है बच्चों, याद रखिएगा, ठीक है। होल नंबर जो होता है जिसमें जीरो वन टू थ्री इसको शामिल करते हैं, होल नंबर में हम लोग जीरो को शामिल करते हैं बच्चों, लेकिन नेचुरल नंबर में याद रखिएगा जिसे हम गिनती के नंबर कहते हैं, वह जो है आपका एक से स्टार्ट होता है, दो तीन चार पाँच छः इस तरीके से अपना जाता रहता है बच्चों, याद रखेंगे ये पूरे बात को बच्चों, ठीक है। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, अभी देखिए अगला जो पॉइंट है, माफ करिएगा, अगला जो पॉइंट है उसको हम लोग पढ़ेंगे बच्चों। अब इसमें अगला पॉइंट है पूर्णांक जिसे कहते हैं, जिसे हम होल नंबर अभी बता रहे थे। देखिए प्राकृतिक संख्याएं और जीरो को मिलाकर पूर्णांक बनते हैं, यानी कि हम होल नंबर जिसकी बात कर रहे थे, यानी कि जीरो को मिलाकर one two three four five six seven, मतलब कि वन टू थ्री के साथ यदि जीरो शामिल हो जाता है ना, तो उसे हम क्या कहते हैं, पूर्णांक कहते हैं। यानी कि इसे हम बच्चों क्या कहते हैं, होल नंबर बोलते हैं, ठीक है, होल नंबर बोलते हैं, याद रखिएगा, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, होल नंबर बोलते हैं, ओके। अगला जो यहाँ पे पॉइंट है बच्चों, यह देखिए लिखा है अंकित मान और स्थानीय मान, face value and place value. तो फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू में अंतर होता है, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हम लोग समझेंगे फेस वैल्यू को, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई नंबर है, यहाँ पर दिया गया कोई नंबर है, ठीक है, जैसे यहाँ पर मैं नंबर ले रहा हूँ। अब जैसे यहाँ पर देखिए कोई नंबर है चार सौ छप्पन नंबर है बच्चों, ठीक है। इसमें पूछ रहा है कि पाँच का फेस वैल्यू बताइए। पाँच का फेस वैल्यू का मतलब होता है, फेस वैल्यू का मतलब होता है अंकित मान बच्चों, ठीक है, अंकित मान, ओके। तो अंकित मान का मतलब ये हुआ कि जो सेम संख्या है ना वही रहेगी। जैसे इसमें हम चार सौ छप्पन में अंकित मान निकालना है पाँच का, तो पाँच का पाँच ही रहेगा, छः का निकालना हो तो छः ही रहेगा, चार का निकालना है तो चार ही रहेगा। ध्यान रखिएगा, मैं यह बात कर रहा हूँ अंकित मान के बच्चों, यानी कि जिसे हम लोग क्या कहते हैं, फेस वैल्यू कहते हैं बच्चों, ठीक है, फेस वैल्यू जिसे हम लोग बोलते हैं, याद रखिएगा।
तो ये हो गया आपका फेस वैल्यू, राइट। अब हम आते हैं प्लेस वैल्यू की बात करें, यानी कि जिन्हें हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, जिन्हें हम लोग कहते हैं स्थानीय मान बच्चों, ठीक है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, स्थानीय मान कहते हैं, ठीक है, स्थानीय मान जिसको हम लोग बोलते हैं बच्चों, ठीक, स्थानीय मान। अब स्थानीय मान में क्या है बच्चों, जैसे मान लीजिए चार सौ छप्पन दिया गया है, इसमें मान लीजिए पाँच का स्थानीय मान निकालना है, तो यहाँ पर एक लाइन खींच लेते हैं, ऐसे लिखते हैं, पाँच लिखते हैं, पाँच तो लिखेंगे ही, साथ में इधर देखेंगे कितना अंक बचा हुआ है, तो जितना अंक बचा रहता है उतना यहाँ पर जीरो लगा देते हैं। जैसे पाँच के इधर साइड कितना है, राइट साइड देखेंगे तो एक अंक बचा हुआ है, यानी कि छः बचा हुआ है, तो उतना जीरो लगा देंगे, तो इसका कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद चार का निकालना है, इसमें मान लीजिए स्थानीय मान तो चार लिखेंगे और ये जितना डिजिट इधर बचा हुआ है बच्चों तो उतने जीरो यहाँ पे लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए दो अंक है तो उसके बदले यहाँ पर दो जीरो लगा देंगे, तो यहाँ पर चार का स्थानीय मान कितना हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा, और हम पाँच का स्थानीय मान बोलेंगे तो पचास हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। अब अगला पॉइंट इसमें है बच्चों, अब अगला पॉइंट देखिए, सम और विषम संख्या जिसे हम लोग बोलते हैं। इसके बाद बच्चों यहाँ पर देखिए जो अगला पॉइंट है वो है सम और विषम संख्या, जिसे हम इवन और ओड नंबर्स बोलते हैं, ठीक है। तो सम पहले हम समझेंगे सम संख्या किसको कहते हैं। देखिए वे संख्याएं जो दो से क्या हो पूरी तरह विभाजित हो जाए, याद रखिएगा वे संख्याएं जो दो से पूरी तरह विभाजित हो सकती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, सम संख्या कहते हैं। जैसे देखिए जैसे चार हो गया तो दो से हम इसको डिवाइड करेंगे तो दो दूनी के चार, कट गया कि नहीं कट गया, पूरा पूरा, ठीक है। दस हो गया, दो से कटाएंगे दो पाँच छः दस, ये भी कट गया बच्चों। बारह है, इसको दो से भाग देंगे तो दो छः के बारह। तो ये सारी चीज़ें आप देख रहे हैं ना, मतलब कि एक ऐसी संख्या जो दो से क्या हो पूरी तरह विभाजित हो जाए, जैसे कि दो चार छः आठ दस, इस तरीके से। इन्हें हम इवन नंबर कहते हैं इंग्लिश में, और हिंदी में हम लोग सम संख्या कहते हैं बच्चों। इसके बाद जो अगला पॉइंट है हम लोगों का वो है यहाँ पे बच्चों विषम संख्या, ठीक है। ये है आपका विषम संख्या, यानी जिसे हम ओड नंबर्स बोलते हैं। तो देखिए ओड नंबर्स वे संख्या कहलाती हैं जो दो से विभाजित नहीं हो सकती, जैसे एक हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, नौ हो गया, ये सारी चीज़ें। अब जैसे देखिए मतलब मान लीजिए पाँच है बच्चों, ठीक है, तो मैं दो से इसको भाग करूंगा तो दो दूनी के चार यहाँ पर आ गया, और पाँच में से चार को घटाएंगे तो एक बच गया यहाँ पर, तो यहाँ पर शेषफल बच गया ना, पूरा पूरा तो कटा नहीं, तो इसीलिए ये क्या हो जाएगा, यह जो है आपका ओड नंबर हो जाएगा, विषम संख्या। तो I hope कि ये जानकारी आपको समझ में आ गया होगा बच्चों कि सम संख्या किसे कह रहे हैं और विषम संख्या, ठीक है। अब यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण पॉइंट आता है बच्चों जिसको ध्यान में आपको रख लेना है। यहाँ पर हम देखेंगे जैसे लिखा हुआ है बच्चों, महत्वपूर्ण संख्याएं जैसे एक दर्जन, तो एक दर्जन में याद रखिएगा जो संख्या होती है वस्तुओं की वो बारह होती है, ठीक है ना, याद रखेंगे। संख्या कितनी होती है बच्चों, बारह होती है। और सैकड़ा में जो संख्या होती है बच्चों वह किसी चीज़ का वो कितना होता है, सौ होता है, ठीक है। तो देखिए ये तो आपका थ्योरी हो गया। अब हम चलते हैं इसी थ्योरी से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण जो क्वेश्चन है उसको हम लोग पढ़ने वाले हैं, जो आपके लगातार एग्जाम में पूछे जाते हैं बच्चों। तो बच्चों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि हम लोग आ गए यहाँ पर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के श्रृंखला में। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि पहला क्वेश्चन दे दिया गया आपके स्क्रीन पर, प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का योगफल क्या होगा। भैया यहाँ पर आप बता दीजिए जो प्रथम चार अभाज्य संख्या है उसका योगफल बता दीजिए। अभी हम विषम सम संख्या ये सारी चीज़ें आपको बता रहे थे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए प्रथम चार अभाज्य संख्याओं का योगफल आपको बताना है, तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर देखिए प्रथम जो चार अभाज्य संख्याएं जो होती है ना बच्चों, वह यहाँ पर ध्यान देना है कौन कौन से हैं। देखिए तो शुरुआत के जो चार अभाज्य संख्या हैं वो कौन से हो जाएंगे बच्चों, दो, तीन, पाँच और सात। और हमें चार अभाज्य संख्या का ही योगफल पूछ रहा है प्रथम चार, ठीक है। तो इसको जोड़ दीजिए तो बारह ये हो जाएगा ना, सात और पाँच बारह हो जाएगा, और बारह तीन पंद्रह और पंद्रह दो सत्रह यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा हम लोगों का बच्चों, ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सत्रह is the right answer, ठीक है। कोई दिक्कत? चलिए आगे बढ़ेंगे हम लोग बच्चों। अगला जो क्वेश्चन है दिया गया है छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या तथा चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या में अंतर होगा। अब देखिए छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या तथा चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या का अंतर। तो देखिए बच्चों जो छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या होती है ना, याद रखिएगा छह अंकों की छोटी, माफ करिएगा यहाँ पर दे रहा है बच्चों छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या, छोटी से छोटी संख्या पूछा है बच्चों, तो वन लिखेंगे और पांच बार जीरो लिख देंगे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या हो जाएगी बच्चों, ठीक है ना, छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या, ठीक। इसके बाद चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या, तो चार बार आप नौ लिख दीजिए, एक दो तीन और चार, बस इसको माइनस कर दीजिए, तो जितना आंसर आएगा उसको आपको लिख देना है यहाँ पर। तो यहाँ पर दस हो जाएगा, तो दस में से नौ जाएगा तो एक हो जाएगा, ये जीरो दे देगा तो नौ में से नौ जीरो जीरो और ये भी जीरो और ये वहाँ पर वन आ जाएगा, ठीक है बच्चों। ये आपका कितना आ जाएगा, ये आपका नाइन ही होगा ना यहाँ पे, हम्म नाइन ट्रिपल जीरो और वन, हाँ ठीक है ना, ये आपका आंसर आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा बच्चों? ये आपका सी आ, सी वाला सी वाला आपका सही हो जाएगा बच्चों, ठीक है ना, ठीक है, ये सी वाला आपका सही हो जाएगा बच्चों। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। लिखा गया है बच्चों यहाँ पे दो लाख दो हजार को अंकों द्वारा लिखने पर प्राप्त होता है। दो लाख दो हजार को, अब यहाँ पर देखिए कैसे लिखेंगे। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम लोग इकाई बना लेंगे, दहाई बना लेंगे, फिर सैकड़ा बना लेंगे, फिर हजार बना देंगे, इकाई दहाई सैकड़ा हजार, फिर यहाँ पे दस हजार, फिर इसके बाद लाख, फिर यहाँ पे दस लाख, ये ऐसे बना लेंगे, ठीक है बच्चों। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख। अब ये बोला है कि दो लाख दो हजार, तो बच्चों यहाँ पे दो लाख, लाख के जगह पर दो लिख देंगे और फिर दो हजार, हजार के जगह पर भी दो लिख देंगे और बाकी जितना है वहाँ पर जीरो। ये हम लोग का सही आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। बाकी जो प्लेस है वहाँ पर क्या हो जाएगा, बाकी प्लेस पर जीरो हो जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, C is the right answer, zero. देखिए यहाँ पर याद रखिएगा, जहां जहां जो संख्या नहीं दिया है जो प्लेस, तो उसके जगह पर हम लोग क्या लिखते हैं, जीरो लिखते हैं बच्चों। क्या लिखते हैं, जीरो लिखेंगे। तो टू हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, फिर टू, फिर ट्रिपल जीरो, यानी कि option number C is the right answer बच्चों, सी आपका सही उत्तर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे बच्चों। लिखा है सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तथा चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या में कितना अंतर है। तो अब देखिए सात अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या पूछ रहा है, तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर सात बार नौ लिख लीजिए, ठीक है ना। एक दो तीन चार पाँच छः सात बार नौ लिख लीजिए। और इसके बाद चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या पूछ रहा है ना, तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, चार अंकों की छोटी से छोटी संख्या, तो एक लिखेंगे और तीन जीरो लिख देंगे और इसके बाद इसको हम कर देंगे माइनस, ठीक है। तो ये नौ में से जीरो जाएगा तो ये नौ हो जाएगा, ये भी नौ, ये भी नौ, ये आठ हो जाएगा, फिर ये नौ, ये नौ और यहाँ पर भी नौ, यानी कि ट्रिपल नाइन फिर एट फिर ट्रिपल नाइन। देखिए ट्रिपल नाइन फिर एट फिर ट्रिपल नाइन, ये वाला ऑप्शन सही हो रहा है ना। D is the right answer बच्चों, D is the right answer बच्चों, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे।
देखिए यहाँ पर दिया गया छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तथा पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या में अंतर क्या होगा। देखिए जितनी बार ये बोलेगा कि बड़ी से बड़ी संख्या तो आप उतनी बार नौ लिखिएगा, और जितनी बार छोटी से छोटी संख्या पूछेगा तो वन लिख के और उतना जीरो बढ़ाते चले जाइएगा, वो छोटी से छोटी संख्या हो जाएगी और बड़ी से बड़ी संख्या हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर देखिए दोनों पूछ रहा है, अलग अलग नहीं है बच्चों, ये एक ही में छह अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या तथा पांच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या। तो हम छह बार क्या लिखेंगे, पहले तो हम लिख देंगे छह बार नौ को, एक दो तीन चार पाँच छः, और उसी तरीके से पाँच अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या पूछ रहा है तो पाँच बार नौ लिख देंगे, एक दो तीन चार पाँच। फिर इसके बाद इसको माइनस कर दीजिए, तो नौ में से नौ को माइनस करेंगे तो जीरो, यहाँ पर भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, और यहाँ पर नाइन हो जाएगा। ठीक है, कितना हो जाएगा बच्चों, नाइन हो जाएगा। यानी कि नाइन और पाँच बार जो है जीरो, यानी कि नाइन और पाँच बार जीरो। इसका भी सही आंसर कौन सा आ रहा है बच्चों, सही आंसर इसका भी कौन सा आ रहा है बच्चों, D is the right answer, D वाला सही हो जाएगा आपको। ठीक है, D is the right answer. यहाँ पर नौ हो जाएगा और पाँच बार जीरो हो जाएगा बच्चों। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को आज का ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा बच्चों। तो उम्मीद है कि आप मेरे चैनल पर ज़रूर जुड़ेंगे और मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करेंगे बच्चों। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and जय हिंद मेरे प्यारे बच्चों।